दोस्तो आज हम देखेंगे ग्रामर का टोपिक A, N और The जी हाँ दोस्तो आज हम आर्टिकल्स डिसकस करेंगे आर्टिकल्स A, N और The के जितने भी रूल्स है वो सब रूल्स आप सबको बताने की कोशिश करूंगा इसलिए पूरी वीडियो देखना आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे तो चलिए अब बीना टाइम गवाए टोपिक पर चलते हैं आर्टिकल्स सिखने के लिए सबसे पहले हमें बीजिक चीज़ सिखने पड़ेगी ABCD में टोटल 26 आलफाबेट्स होते हैं दोस्तो अब आप सब कहेंगे ये सब क्या सिख रहे हम आर्टिकल्स सिखते सिखते ये ABCD कहा से आगई बीच में लेकिन दोस्तो मैं आपको बताता चलो कि ये सब बेजिक चीज़ सिखना आर्टिकल्स के लिए जरूरी है तभी तो आर्टिकल्स अच्छे से समझ आएंगे तो हम बात कर रहे थे आलफाबेट्स की ABCD में टोटल 26 आलफाबेट्स होते हैं दोस्तो इस 26 आलफाबेट्स में पांच ऐसे आलफाबेट्स है जिसे हम स्वर यानि की वोवल्स के नाम से जानते हैं वो है A, E, I, O, U ये पांच आलफाबेट्स को वोवल्स का जाता है और इसके अलवा यानि की A, E, I, O, U के अलवा जो बाकी बचे उन सब आलफाबेट्स को वेंजन यानि की कॉंसोननन का जाता है इसी तरह हिंदी में भी A, A, E, E ये सब जो है उसे स्वर यानि की वोवल्स का जाता है और क, ख, ग, ग, ये सब जो है उनको कॉंसोननन का जाता है आई होप आपको स्वर और वेंजन का फर्क समझा गया होगा क्योंकि आर्टिकल्स सिखने के लिए ये बिजिक चीज है दोस्तों, सिंपली आप सबको ये तो मालुम होगा कि आर्टिकल्स टोटल तीन है A, N और The इन तीनों आर्टिकल्स की यूज भी अलग-अलग है ऐसा नहीं कि जहाँ पर चाहे आर्टिकल A लगा दिया किसी जगा आर्टिकल N लगा दिया और कही पर आर्टिकल D लगा दिया दोस्तों, इस सब के रूल्स है आर्टिकल्स के टू पार्ट है इन डेफिनेट आर्टिकल और डेफिनेट आर्टिकल यानि कि अनिच्चित आर्टिकल और निच्चित आर्टिकल दोस्तों, आर्टिकल A और आर्टिकल N को अनिच्चित आर्टिकल कहा जाता है और आर्टिकल D को निच्चित आर्टिकल कहा जाता है Article A और Article N को इसलिए अनिचित Article कहा जाता है क्योंकि आम तोर पर ये जिस वेक्ति या चीज के बारे में बात करते हैं उसे अनिचित बना देते हैं जैसे A Teacher इसका मतलब कोई भी टीचर यहाँ कोई Particular Teacher की बात नहीं की गई यानि की अनिचित बात है कोई Fixed नहीं है की यही टीचर तो Article A और Article N को अनिचित यानि की Indefinite Article कहा जाता है और Article D को इसलिए निचित आर्टीकल कहा जाता है क्योंकि वो कोई Particular व्यक्ति या Particular चीज की बात करता है जैसे He saw the Teacher यानि की Particular Teacher की बात की गई है Fixed है निचित है की यही टीचर तो Article D निचित बात बताता है तो इसको Definite यानि की निचित आर्टीकल कहा जाता है Indefinite Article A और N एक वचन नाम जिसे गीना जा सके उसके आगे यूज होता है जैसे A Book, An Orange, A Girl, वगेरा Definite Article D एक वचन और बहुचन जिसे गीना जा सके उस नाम के आगे यूज होता है जैसे The Book, The Books, वगेरा उसके अलावा जिसे गीना नहीं जा सकता उसके आगे भी Article D यूज होता है जैसे The Milk वगेरा अब दोस्तों Article A, N और The कहा कहा लगती है ये देखेंगे हम सबसे पहले Article A के बारे में देख लेते हैं दोस्तों Article A और Article N साउंड पर से अलग किये जाते हैं यानि कि हमें साउंड पर से पता चलता है कि कहा पर Article A आएगा और कहा पर Article N आएगा Article A उस नाम के आगे लगता है कि जीस नाम के पहले अक्षर का प्रोनाउंस A, A, E, E यानि कि जो वोवेल से उससे शुरू होता नहों तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर शब्द की स्टार्टिंग क, ख, ग, ग, इन सब व्यंजन के प्रोनाउंस से यानि कि कौनसोनन के प्रोनाउंस से होती हो, तो उस शब्द के आगे आर्टिकल A आएगा दोस्तों मैं आपको एक्जांपल देके समझाता हूँ, ताकि आपको अच्छे से समझा जाए A boy, a horse Simply, हमने इन दो words, boy और horse के आगे आर्टिकल A लगा दिया हमने ये आर्टिकल A क्यों लगाया, ये मैं आपको समझाता हूँ, ताकि आपके सारे doubts क्लियर हो जाए, पर आपको अच्छे से समझा जाए सबसे पहले इस word boy को देखो, जब हम इस word को बोलते है, तो इसकी प्रोनाउंस होती है boy तो दोस्तों boy बोलने में जो पहला word यूज हुआ, वो ब है, अब ब वेंजन है, याने कि consonant है, तो मैंने आगे बताया उस तरह, अगर बोलने में किसी word की starting consonant से होती हो, तो उसके आगे आर्टिकल A आएगा उसी तरह ये दूसरा word horse देखो, जब हम इस word को बोलते है, तो horse बोलेंगे, याने कि प्रोनाउंस ह से start होगा, और दोस्तों ह एक consonant है, तो उसके आगे भी आर्टिकल A लगेगा सिम्पल शब्दों में कहे, तो जिस word की प्रोनाउंस की starting, vengeance से याने कि consonant से होती हो, उस word के आगे आर्टिकल A आएगा I hope यहाँ तक clear है, दोस्तों अब देखते हैं आर्टिकल N के बारे में, हमने अभी अभी देखा कि जिस word का प्रोनाउंस कॉंसोनन से start होता हो, उस word के आगे आर्टिकल A आएगा तो इसमें कॉंसोनन की जगा vowels लगा लो अब, जिस word के प्रोनाउंस वोवेल से start होती हो, उस word के आगे आर्टिकल N आएगा अब इसके examples देख लेते हैं हम, ताकि आर्टिकल N हमें अच्छे से समझा जाए एन ओरेंज एन एनेमी, हमने इन दोनों words ओरेंज और एनेमी के आगे आर्टिकल N लगा दिया इस word ओरेंज को देखो, जब हम ओरेंज बोलते हैं, तब प्रोनाउंस की starting असे होती है और हमें मालूम है कि अस word है, तो इसके आगे आर्टिकल N आएगा दूसरा word है एनेमी, जब हम इस word को बोलते हैं, तो इसकी प्रोनाउंस की starting A यानि की असे शुरू होती है अब A एक स्वर है, तो इसके आगे भी आर्टिकल N आएगा आशा करता हूँ, आपको आर्टिकल N भी समझा गया होगा अब दोस्तों, मैं आपको एक ओर इंट्रेस्टिंग बात बताता हूँ पहले हम स्कुल में पट्टे थी कि जिस word की starting sver से यानि की A, E, I, O, U से होती हो उसके आगे आर्टिकल N आएगा और जिस word की शुरूआत A, E, I, O, U से नहीं होती यानि की vengeance से शुरूआत होती हो तो उसके आगे आर्टिकल A लगेगा तो दोस्तों, अगर मैं आपको पूछू कि H, O, U, R, O, R के आगे कौनसा आर्टिकल आएगा तो आप सब तुरंट कहेगी के आर्टिकल A आएगा लेकिन ये पूरी तरह से घलत है दोस्तों हम जो पहले सीखे हैं उसे भूल जाओ अगर आप याद रख सकते हो तो कोई बात नहीं पर उसके साथ साथ आपको एक और चीज भी याद रखनी होगी जो हमने सीखी है वो इससे अच्छा है तो एक ही बात याद रखे तो हम बात कर रहे थे अवर की दोस्तों इस वर्ट के आगे आर्टिकल A न आएगा अब आपको क्वेस्चन होगा कि अवर का स्पेलिंग H से शुरू होता है और H एक वेंजन है तो आर्टिकल A आना चाहिए न लेकिन हमने आगे सीखा उसको याद रखो दोस्तों हमें वर्ट की स्पेलिंग नहीं देखनी हमें उसका साउंड यानि की उसका प्रोनाउंस देखना है हमें अवर की स्पेलिंग नहीं देखनी उसका प्रोनाउंस दिखना है तो इसका प्रोनाउंस होता है अवर यहाँ ध्यान रखना दोस्तो इसको हवर नहीं बोलते इसको अवर कहा जाता है बोलते वक्त एच साइलेंट रहता है तो अवर की प्रोनाउंस होती है असे और अ एक स्वर है याने कि आर्टिकल एन आएगा इंग्लिश में ऐसे दुसरे काफी सारे वर्ट्स है जैसे अंब्रेला, ओनेस्ट, अवर, युनिवर्सिटी, युनियन, वगेरा अंब्रेला का प्रोनाउंस टार्ट होता है असे याने कि उसके आगे आर्टिकल एन आएगा एन अंब्रेला, ओनेस्ट का प्रोनाउंस भी असे शुरू होता है तो इसके आगे भी आर्टिकल एन आएगा एन ओनेस्ट, अवर का तो हमने अभी अभी देख लिया दोस्तो ये दोनों वर्ड लिखने में भले ही ऐसे लिखे जाते है लेकिन जब हम उनका प्रोनाउंस करते है तब एच साइलेंट हो जाता है एच बोलने में नहीं आता अब देखते है यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी वर्ड में ये या यू वाले स्वर में से यू याने की स्वर से शुरूआत होती है मगर, मगर रूको, हमें वर्ड की स्पेलिंग नहीं देखनी है वर्ड का साउंड याने की उसकी प्रोनाउंस देखनी है हमें तो university word के pronounce की शुरूवात होती है you से, अब you तो कोई swear नहीं है, you एक vengeance है, तो इसके आगे लगेगा article a, a university, अगला word है union, दोस्तो union के pronounce की शुरूवात होती है you से, और you एक vengeance है, तो इसके आगे भी article a लगेगा, a union, दोस्तो अगर आपको simple शब्दों में याद रखना हो, तो इतना याद रखो, कि अगर word के pronouns की शुरूवात स्वर से होती हो, तो उसके आगे article a लगेगा, और अगर word के pronouns की शुरूवात vengeance से होती हो, तो उसके आगे article a लगेगा, काफी simple बात है, I hope आपको समझ आ गई होगी, दोस्तो आपको मैं एक word देता हूँ, आप comment में बताना कि उस word के आगे कौन सा article आएगा, mbbs, इस word के आगे कौन सा article आएगा, ये मुझे comment में बताना, दोस्तो अब हम बात करते है article the के बारे में, article the definite article है, यानि कि निच्चित बात बताता है, article the का use कहा कहा होता है, वो देख लेते हैं अब, जब किसी व्यक्ति या चीज़ के बारे में बात करें और फिर से उस व्यक्ति या चीज़ के बारे में बात करना हो, तो article the आएगा, जैसे this is a book, ये हमने एक sentence कहा, मगर इस book के बारे में मुझे दूसरा sentence बोलना हो, तो तब article the आएगा, the book is new, this is a book, the book is new, ये एक किताब है, किताब नहीं है, तो अगर कोई व्यक्ति या चीज़ के बारे में फिर से बात करें, तो तब article the का यूज होता है, अगर पूरी काश्ट की बात करें, तब article the का यूज होता है, जैसे the cow is a useful animal, महासागरो और समुद्र के नाम के आगे धका यूज होता ह जैसे the pacific ocean, the Indian ocean, the red sea वगेरा। rivers यानि की नद्यों के नाम के आगे भी धका यूज होता है, जैसे the ganga, the नर्मदा वगेरा। canals यानि की नहरों के नाम के आगे भी धका यूज होता है, जैसे the नर्मदा canal वगेरा। रेगिस्तान के नाम के आगे भी धका यूज होता है, जैसे दरन अप कच वगेरा, ग्रूपस अप साइलेंड के नाम के आगे भी धका यूज होता है, जैसे दर वेस्ट अंडिस वगेरा, पहाडो के नाम के आगे भी धका यूज होता है, जैसे दर हिमालयाज वगेरा, रिले चीजों उसके आगे दाकायूज होता है जैसे le sun, the earth, the moon, the sky, and the music instruments के आगे भी दाकायूज होता पर जैसे जैसे दाजमाल, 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 द Numerical words यानि कि संख्यात्मक शब्दों के आगे भी दका यूज होता है, जैसे the first lesson, the fifth lesson, वगेरा, आम तोर पर country के नाम के आगे दका यूज नहीं होता, लेकिन पांच country यह इसी है, जिनके आगे खासकर article the use होता है, the USA, the USSR, the UK, the Sudan, and the Netherlands, दोस्तों, I hope आपको दका यूज कहा होता है, वो समझा गया होगा, दका यूज कहा कहा होता है, वो तो हमने देख लिया, लेकिन अब दका यूज कहा नहीं किया जा सकता, वो देखेंगे हम, बाव आचक नाम के आगे दका यूज नहीं किया जाता, जैसे honesty is the best policy, वगेरा, गेम्स के नाम के आगे भी दका यूज नहीं होता, जैसे I play the chess, ऐसा नहीं होता, सिर्फ I play chess होता है, गेम्स के नाम के आगे दका नहीं लगता, languages यानि कि भाषाओ के नाम के आगे द नहीं लगता, जैसे the English, the Hindi ऐसा नहीं होता, सिर्फ English, Hindi, गुचराती, उर्धू, इस तरह होता है, Languages के नाम के आगे द नहीं लगता Country के नाम के आगे भी द नहीं लगता जैसे The India, The China ये गलत है सिर्फ India, China इस तरह सही है Country के नाम के आगे द नहीं लगता लेकिन दोस्तों हमने पहले देखा कि 5 country ऐसी है जिनके आगे Article 2 यूज होता है The USA, The USSR, The UK, The Sudan and The Netherlands ये कपवाद है तो इसी याद रखना School, College, Church, Hospital, Market की मुलाकत Common यानि की सामन्य हो तब धका यूज नहीं होता जैसे School का एक्जम्पल ले तो I go to school at 11 o'clock दोस्तों ये common बात है मैं 11 बज़े स्कूल जाता हूँ ये कोई special बात नहीं मैं रोज स्कूल जाता हूँ तो अगर School, College, Church, Hospital, Market की मुलाकत Common यानि की सामन्य हो तब धका यूज नहीं होता लेकिन ये School, College, ये सब वर्ट्स का यूज सटिकता बाताने के लिए किया गया हो तब धका यूज होता है जैसे The School is opposite to my house तो या सटिकता बताईए कि स्कूल मेरे गर की विरुद्दिशा में है या परफेक्ट बात है कि स्कूल इसी जगा है ऐसा तो अगर परफेक्ट बात बतानी हो तब धका यूज होता है खास रिष्टेदारों के नाम के आगे धका यूज नहीं होता जैसे The Father, The Mother, The Uncle ऐसा गलत है सिर्फ, Father, Mother, Uncle ये सही है खास रिष्टेदारों के नाम के आगे धका यूज नहीं होता विशिष्ट पद होने वाले नाम के आगे धका यूज नहीं होता जैसे Mr. Desai was made principal Mr. Patel was elected chairman दोस्तो ये दोनों सेंटेंस सही है इस ताइप के विशिष्ट पद के आगे धका यूज नहीं होता Mr. Desai was the made principal Mr. Patel was elected the chairman ये गलत है दोस्तो इस ताइप के आगे धका यूज नहीं होता बगवान के आगे धका यूज नहीं होता जैसे The God ये पूरी तरह से गलत है सिर्प God ही होता है बगवान के नाम के आगे धका यूज नहीं होता लिक्विट के नाम के आगे भी धका यूज नहीं होता जैसे The Water, The Oil, The Milk ये गलत है सिर्प Water, Oil, Milk ये सही है लिक्विट के नाम के आगे धका यूज नहीं होता दोस्तो आर्टिकल्स के बारे में जितना हो सके वो सब बाते आप तक शेर की I hope आपकी जो भी डाउट्स थे वो क्लियर हो गए होगे आशा करता हूँ आज का हमारा जो आर्टिकल्स का टोपिक था उसको आपने अच्छे से समझाओगा शुक्रिया